आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार बड़ा ही दुखत विशय है कि 24 घंटे के अंदर हिंदू धर्म के उपर तीन बार प्रहार होता है कॉंग्रेस पाटी के द्वारा सल्मान खुर्षीद, अल्वी साहब और अब स्वेंग उनके सबसे बड़े नेता राहुल गांधी द्वारा कल भारती जन्ता पाटी ने सल्मान खुर्षीद जी के किताब के उपर जब प्रेस कॉंफरेंस किया था तो उस प्रेस कॉन्फरेंस में कहा था कि सोनिया जी और राहुल जी इस पर जवाब दे सफाई दे और आज आपने देखा है कि किस प्रकार से एक वर्चुल कॉन्फरेंस के माध्यम से राहुल गांधी जी ने सलमान खुर्शीद के व्यक्तव्प्य के उपर सलमान खुर्शीद जी के किताब के उपर अपनी सफाई रखी है और उस सफाई में उन्होंने हिंदु धर्म के उपर और हिंदुत्व के उपर जिस प्रकार का प्रहार किया है इसमें कोई नया विशाय नहीं है यह कॉंग्रेस का और गांधी परिवार का चरित्र रहा है कि जब भी उनको मौका मिलता है तो हिंदु धर्म के उपर प्रहार जरूर करते हैं अवश्य करते हैं भगवान श्री राम के उपर अविश्वास जरूर व्यक्त करते हैं मैं आज कहना चाहूँगा इस प्रेस कॉंफरेंस के माध्यम से यह जो सल्मान खुर्शीद हिंदु धर्म के विरोध में कहते हैं उसको भोको हराम या आई-एस-आई-एस से कंपेर करते हैं या जब सशी थरूर हिंदु तालिबान कहते हैं या जब सैफरेंट टेरिजम कहा जाता है यह दिगविजय सिंग जी या मनीशंकर अयर हिंदु धर्म के खिलाफ कहते हैं तो यह इनके नीजी वक्तव्य नहीं होते हैं यह कोई स्टैंड अलोन वक्तव्य नहीं होता है दरसल यह सैयोग नहीं यह प्रयोग है और जो प्रयोग साला के सर्व से बड़े नेता है प्रयोग साला के मुख्य अध्यापक है वो खुद गांधी परिवार के राहुल गांधी है यह राहुल गांधी जी के बहकाने के बाद राहुल गांधी जी के पढ़ाने के बाद राहुल गांधी जी के कहने के बाद सलमान खुर्शीद, सशी थरूर दिग्विजय जी, मनीशंकर रायर फैरिस्त बहुत लंबी है ये लोग हिंदु धर्म के विरोध में अनरगल वक्तव्य देते हैं इस अट बिहस्ट अफ़ गांधी फैमिली बेर ले अखिंद राहुंगांधी बेद सलमान खुर्शीद, बेदी घविजय सब्सक्राइब इस नमान खुर्शीद, बेद भीजट विजए नशी दल्वी और बेद मनी शंकर रायर आफ विजय कंडिन गांधी ब्डूश ये दिदूश्म. amongst the Congress leader gets its traction gets its energy from Mr. Rahul Gandhi and from the Gandhi family बंदुगन मैंने आपको कहा था कि ये कोई पहली बार नहीं है जो Rahul Gandhi Hinduism के विरोध में Hindu धर्म के विरोध में कह रहे है मैं कुछ उदाहरन लेके आया हूं क्यूंकि अगर बहुत सारे उदाहरन दोंगा तो प्रेस कॉंफरेंस लंबा होगा बड़ा होगा मैं उदाहरन देना चाहता हूं 17 डिसेंबर 2010 का जब विकीलीक सामने आया था और राहुल गांधी जी का वक्तव्य ने पूरे हिंदुस्तान को दहला के रख दिया था जब यह विशह सामने आया कि राहुल गांधी ने कहा कि बारत में आतंकवादियों से बड़ा खत्रा देश के हिंदुओं से है यह आप सब को पता है जब हमारी सरकार नहीं थी उस समय यह पूरा विशह खुलासे के रूप में सामने आया था हिंदु पाकिस्तान, हिंदु तालीबान यह शशी थरूर जी का वक्तव्य था 2008 के जुलाई माह में ठीक उसी प्रकार पीच इदंबरम जी ने 25 अगस्ट 2010 को पहली बार सैफरन टेरिरिजम भगवा आतंकवाद शब्द का प्रयोग किया था यह अनायास ही नहीं किया था यह कोई सयोग नहीं था जो उन्होंने प्रयोग कर लिया और बाकि कई नेताओं ने उसके पस्चाथ सैफरन टेरिरिजम का प्रयोग किया यह बहुत ही सोचा समझा और कहीं न कहीं एक शडियंत्रकारी जाल बिचाया गया था गांधी परिवार द्वारा और हमें यो भी याद है जब हमने टीवी में डिबेट्स किये थे क्योंकि इनकलाब नामक एक बहुत बड़े उर्दू अकबार ने राहू गांधी जी का वक्तव्य छापा था हाँ हम मुसल्मानों की पाठी है ये सब बाते छुपी नहीं हुई है ये जन्ता के सामने है बंदुगर्ण मैं आपको यह भी आति लाना चाहूंगा जब राहू गांधी जर्मनी में जाते हैं और जर्मनी में उन्होंने किस प्रकार से भारत की मूल संस्कुती भारत के सब्वेता के खिलाफ उन्होंने वक्त बे दिया था उन्होंने कहा था कि भारत में महिलाओं के खिलाफ जो अत्याचार होते हैं उसकी वजह भारतिय संस्कुती है भारतिय संस्कुती के कारण महिलाओं के उपर अत्याचार होता है आपको यह भी आद होगा कि एक ऐसा वक्त था जब राहू गांदी जी ने कहा था मंदिर जाने वाले लड़कियां छेड़ते हैं और मैं लिखके लाया हूँ हिंदू धर्म में मंदिर जाने वाले लोग लफंगे होते हैं राहू गांदी इलेक्शन से ठीक पहले जाते हैं मंदिर वो वोट रामने चाते हैं वो वोट की राजनीती करने चाते हैं और यहां वो कह रहते हैं मंदिर जाने वाले लफंगे होते हैं और लड़कियां छेड़ते हैं दुख के साथ आपको यह भी आद होगा ये वही political party है जो आज नफरत की बात कर रही है विचारदारा की बात कर रही है ये वही political party है 2019 के चुनाव से पहले भगवान श्री राम के मंदिर पर सुप्रीम कोट में सुनवाई ना हो उसके लिए भरसर प्रयोग किया था उसके लिए भरसर प्रयास किया था उनके party के तरफ से ये अभी कहा गया था जो उनके party के दिगज नेता है उनके तरफ से भरे अदारत में ये कहा गया था कि मिलोड ये जो सुनवाई भगवान श्री राम के मंदिर के लिए हो रही है इस सुनवाई को टाल दिया जाए उन्नीस के चुनाओं के पश्चात ये सुनवाई भगवान राम के अस्तित्व को लेकर किस प्रकार से सोनिया गांधी जी के पार्टी ने एक एफेडेविट दिया था जिसमें भगवान राम को कालपनिक बताया गया था यह भी हमसे अचूता नहीं यह भी हम जानते हैं आज बड़े दुख के साथ मुझे कहना पढ़ रहा है कि आपने कहा कि आपने उपनिशत पढ़े हैं राहुल गांधी जी ने उपनिशत पढ़े हैं राहुल जी इस प्रेस कॉंफरेंस के बाद चंदोग्य उपनिशत ऐसा नाम तक उच्चारित करके दिखा दीजिएगा उपनिशत पढ़ा है आपने हिंदुस्तान का Constitution पढ़ लिया हो तो वही काफी है हिंदुस्तान के Constitution में समविधान में ये प्रयोजन ही नहीं है कि हम वयमनस्यता पहलाएं आपने आज जिस प्रकार से हिंदुधर्म और हिंदुईज्म के खिलाफ बोला है दिस अगेंस दे बेसिक टेनेंस अफ इंडिन Constitution आपने नहीं भारत का समविधान पढ़ा है और उपनिशत तो बहुत दूर की बाद है आपके फिर उपनिशत के नामों को देश के 130 करोड जंता के मन को ठेस पहुँचाया है हिंदु धर्म के विरोध में कहके उन्होंने कहा कि हिंदु धर्म के लोग दूसरों को मारते हैं काट देते हैं हम सिखों को बाकी लोगों को मारते हैं ये ग्रणक शब्द हैं ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए राहूल जी, आपने शायद अटल जी की कविताएं नहीं पढ़ी होंगी राहूल जी, मगर हमारे परमादर नी अटल जी की कविता की एक पंक्ती में पढ़के आपको सुनाता हूँ, होकर स्वतंत्र मैंने कब चाहा है, करनू सबको गुलाम, मैंने तो सदा सिखाया है करना अपने मन को गुलाम, गोपाल राम के नामों पर कब मैंने अत्याचार किया, कब दुनिया को हिंदू करने घरगर में नरसंगहार किया, कोई बतलाए काबुन में जाकर कितनी मस्जिदे तोड़ी, भूभाग नहीं, भूभाग नहीं, शक्षत मानव के हिरदय को जीतने का निश्चे, हिंदू तनवन, हिंदू जीवन, रगरग हिंदू मेरा परीचे, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, यही है हिंदू इसम, यही है सनातन धर्म, यही है हिंदू धर्म, सब को अपने आहोस में ले लेना सब से गले लग जाना सब को लेकर चलना यही हमारा विराट धर्म है इसको मारने वाला बनने वाला इस प्रकार के शब्दों से अरंकृत करना उचित नहीं है राहूल जी और राहूल जी आपने आज अपने भाषन में नफरत वर्सेस प्यार की विचारधारा के विशह में बात का कि हम तो नफरत करने वाले लोग है और आप प्यार करने वाले लोग है राहूल जी आपसे एक निवेदन है अब आपकी वर्चुल रैली समाप्त हो गई होगी जरा दो टुक प्यार भरी बाते जी 23 वालों से कर लिए बहुर टमाटर से मारा आपने का पिल सिब्बल जी को थोड़ा सा बुला करके प्यार से चाय पिला दे अभी हमने टेलिविजन चैनलों के माध्यम से देखा है सचिन पाइलेट और गहलोज जी के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है उन दोनों को बैठा कर भी जरा प्यार की भाषा का प्रयोग करवाएं वहां 36 गड में भी हुपेंद्र भगेल और सिंग्देव जी के बीच में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है वहां भी प्यार पहला है और सुभे सुभे ही आज हमने देखा नवजोज सिंग सिद्दू जी फिर से चन्नी जी के उपर हमला कर रहे थे वहां भी प्यार के बश्यक्ता है मुझे लगता है राहूं जी हिंदू धर्म पे हमला छोड़ करके आप अपने पार्टी के अंदर प्यार पहलाने की कोशिश करे जहां तक हिंदू धर्म के खिलाफ बयान बाजी करने का जो यह सिलसिला का अंग्रेस पार्टी में हमें पता है आपका पूरा परिवार यह गांधी परिवार हिंदू धर्म को चाहता नहीं यू हाव पैथलोजिकल हेट्र अगेंस्ट हिंदू इसम परिश्वर के लिए राम के लिए कम से कम उसे प्रदर्शित तो न करे कम से कम घ्रणा पहलाए तो नहीं और अंध्य में सिर्फ इतना ही कहूंगा ये रोज रोज जो आप राहुल जी सावरकर जी के खिलाफ जहर उगल रहे गांधी वर्सेस सावरकर करनी की कोशिश कर रहे है महान विभूतियों को विभक्त मत करिए उन्हें भिन भिन करके मत देखिए इन महान विभूतियों ने हमारे देश को सोतंत्रता दिलाई सावरकर ने गांधी के लिए अच्छा कहा गांधी ने सावरकर के लिए अच्छा कहा और ये सारी चीजे पुस्तकों में लिखी हुई है आप पढ़ सकते हैं मुझे कश्ट होता है आप महाविकास अगाडी उस सरकार के हिस्से में महाराष्ट में आपकी सरकार है और सावरकर जैसे हिंदुस्तान के गौरव के उपर एक मराठी मानूस के उपर जिस मराठी मानूस ने पूरे हिंदुस्तान में अपने ओज के कारण अपने वीरता के कारण नाम कमाया है आप उस मराठी मानुस पे रोज हमला करते हैं और मुझे आश्चर यह है कि कुछ पॉलिटिकल पार्टी जो महराष्ट्र में आपके साथ गटबंदन में है वो आपकी बातों को सहते कैसे हैं इनसे सवाल क्यों नहीं करते हैं राहू गादी से आज सिर्फ इतना ही कहना था और मुझे दुख होता है जब आप अपनी इन ओची बातों में भगवान शिव हम सब के आधर निये गुरु नानक देव कबीर जी इनको लेकर आते हैं आपका ये कहना कि भगवान शिव हमारे विचारधारा को मानते थे महायोगी अनंत योगी के लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना की कांग्रेस की विचारधारा को भगवान मानते थे पहले आपने कहा था ये जो कांग्रेस का हाथ है ये गुरुनानक देव जी का हाथ है ये भगवान राम का हाथ है भगवान शेव का हाथ है मुझे रगता है ये विचारों के साथ खिलवाड़ है बहुत बहुत धन्यवाद राहुर गांदी जी से शमाय आचना करवाने की मांग भी रखना अन्यता होगा क्योंकि यही उनका धेय है ये आज जो 100, 200, 300, 400, 500 पता न आप इन वालंटियर्स के माध्यम से हिंदू धर्म के विरोध में पूरे देश में वातावरन ना खड़ा करें भगवान राम के खिलाफ किसी प्रकार का वातावरन ना खड़ा करें हम इतना ही कहेंगे आप से ख्षमाय आचना मांगना मुझे लगता है विर्थ होगा इस प्रयोग शाला में यह प्रयोग किये जा रहे हैं और अगर भी प्रयोग किये जा रहे हैं तो वो जनेव दिखाने का मतलब बहुत पताने का वाइना क्या है? तो यह बहुत सोच समझ कर तुष्टिकरन की राजनीती को आगे बढ़ाने की नीती है और कोई आज से नहीं हो रहा है यह विगत सत्तर वर्षों से जबसे कांगरेस पार्टी जितने भी कालखंड में रही है सत्ता में या सत्ता से बाहर तब से कांगरेस पार्टी इसी प्रक लुष्टिक्रन की राजनीती कर्टे आ की ठेकला अब्सक्र आपमार्वार्टर ठार्टुर्टीब। और आर्ट। अपस्ट्क अवालि से फ। प्रॉश्मान कुशी चैनल अविधिती है डीकलेशिक अे- I would say what you asked was whether Rahul Gandhi is endorsing what Salman Khurshid said I would just put the corollary over here that in fact Salman Khurshid has endorsed what Rahul Gandhi has been saying since long remember it was Rahul Gandhi who went to a foreign destination, probably London and there he said that in fact RSS and the Hindu ideology was similar to the Muslim Brotherhood he had already made a similar kind of comment in a foreign destination and I am sure Mr. Salman Khurshid must have been inspired by the statement of Rahul Gandhi or might be Rahul Gandhi might have asked Salman Khurshid to reflect the same in his upcoming book to say that all these are lone wolves absolutely wrong, it's a pack of wolves I have seen the shantan in India's there so if he's an Hindu Buddha to find the shantan things però there is no if the Hindu Buddha shall be the shantan and will see the Shantan he ispa follower of the Shantan 3 करते हैं और इसी से इनकी जो असली नियत तुष्टिकरण की नियत उसके विशय में हिंदुस्तान जान पाता है। लेडिस। जान जान पाता है। ए मcią pagan TRACY मेंदुस्तान नियत व्कष्टिस ति के अद लाग्ai । करें इनके से एकष्टिस अ कிर का लिस्यू खूऌज की नियू कॉचकरण चूच्छ पातमा विशची में विश का छ थए। that we have heard such kind of utterances from Salman Kursi or from Rahul Gandhi, such kind of utterances have been of quite common nature as far as the Congress Party is concerned. Of course, it draws its inspiration from the politics of appeasement. . पुछ लिए साब जनता जनार्दन होती है और इसे केवल पांच राजियों के चुनाव के मद्दे नजर नहीं भारत के संस्कृती के मद्दे नजर देखना चाहे भारत के संस्कृती को जो लोग इस प्रकार के अपशब्दों से अलंक्रित करते हैं जिनके लिए अब शब्द प्रयोग करते हैं मैं एक बात सबस्ट रूप से कह सकता हूं कि हिंदुस्तान की जनता कभी भी कॉंग्रेस पाटी को क्षमा नहीं करने वाली है अंदा साथ प्लास सबस्टान का कुछ वाली हैं फुम चाहबिज्च प्टीने कापम γιαिर है ल grateful जहता एम जुरूज के क्यों से भीजी फुर। === अगर ऐसा कोई निरनाय होगा तो प्रेस कॉंफरेंस के माध्यम से हम बताएंगे धन्यवाद